हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel one day exam study platform में। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हम आज की क्लास को। आज की क्लास में हम CTET के साइंस के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस देखेंगे। तो चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास में जितने भी नए साथी जुड़े हैं वो सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को और पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है आपका, पौधों के श्वसन के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? आपके ऑप्शन दिए गए हैं, श्वसन दिन और रात दोनों समय होता है, केवल दिन के समय होता है, केवल रात के समय होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। बात करें अगर पहले ऑप्शन की तो श्वसन दिन और रात दोनों के समय होता है, ये बात तो ठीक है। केवल दिन के समय होता है, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होता है। अगला है केवल रात के समय होता है, तो रात के समय भी नहीं होता है। तो आपका जो सही आंसर रहने वाला है वो है ऑप्शन नंबर ए, श्वसन जो होता है वो पौधों में दिन और रात दोनों के समय प्रक्रिया चलती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है आपका, पाइरुवेट का कार्बन डाइऑक्साइड पानी और ऊर्जा देने के लिए टूटना होता है। तो आपके जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है option A leucoplast, option B cytoplasm, option C mitochondria और ऑप्शन डी केंद्रक। तो आपको इसका सही आंसर बताना है कि पाइरुवेट का कार्बन डाइऑक्साइड और पानी ऊर्जा देने के लिए टूटना क्या कहलाता है। तो आपका जो सही आंसर होगा इसका वो है ऑप्शन नंबर सी माइटोकॉन्ड्रिया। देखिए अगर बात करें हम माइटोकॉन्ड्रिया की तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का बिजली घर भी कहा जाता है और ये जो आपके माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं ये सभी यूकैरियोट्स में पाए जाते हैं, आपको ये भी पता ही होगा। वहीं बात करें अगर माइटोकॉन्ड्रिया की तो माइटोकॉन्ड्रिया में ही आपकी क्रेब्स साइकिल भी चलती है। और बात करें अगर माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की तो माइटोकॉन्ड्रिया की जो खोज थी वो आपके अल्टमैन के द्वारा अठारह सौ छियासी ईस्वी में की गई थी। वहीं बात करें अगर इसके नामकरण की तो जो इसका नामकरण था वो सी बेंडा के द्वारा अठारह सौ अट्ठानवे में दिया गया था। तो उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन जरूर समझ में आया होगा और जो मैंने आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी है ये भी आपको ध्यान रखनी है, ये आपके टेट के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, पौधों में अवायवीय श्वसन द्वारा प्राप्त उत्पाद क्या-क्या हैं? आपके ऑप्शन दिए गए हैं इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर, अगला है ऊर्जा, इथेनॉल और मैग्नीशियम, मैग्नीशियम सल्फेट और कार्बन डाइऑक्साइड, और फोर्थ है आपका ऊर्जा, इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड। तो आपको सही आंसर बताना है कि पौधों में जो अवायवीय श्वसन होता है उसके अंदर क्या-क्या उत्पाद प्राप्त होते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर रहने वाला है वो है ऑप्शन नंबर बी, ऊर्जा, इथेनॉल और मैग्नीशियम जो होता है ये पौधों में अवायवीय श्वसन के द्वारा प्राप्त उत्पाद माने जाते हैं। तो I hope आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा उदासीन लवण है? तो आपको इस क्वेश्चन में उदासीन लवण के बारे में बताना है। आपके ऑप्शन दिए गए हैं sodium hydroxide, sodium carbonate, sodium chloride और अमोनियम क्लोराइड। तो आपको उसका सही आंसर बताना है कि कौन सा उदासीन लवण है। तो आपका जो इसका सही आंसर रहने वाला है वो है option number C, sodium chloride जो है आपका, ये एक प्रकार का उदासीन लवण माना जाता है। वहीं बात करें अगर सोडियम क्लोराइड की, तो जो आपका सोडियम क्लोराइड होता है ये एक प्रकार का अकार्बनिक यौगिक भी माना जाता है। और इसके रासायनिक सूत्र की यदि बात करें तो इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो आप सभी को पता होगा, लेकिन हम फिर भी बता देते हैं। इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो NaCl होता है। आपको ये क्वेश्चन ध्यान रखना है। वहीं बात करें सोडियम क्लोराइड की, तो जो आपके समुद्र का जल का खारापन है ये भी आपका सोडियम क्लोराइड के कारण ही होता है। और वहीं सोडियम क्लोराइड का यूज जो होता है ये आपके भोज्य पदार्थों के संरक्षण में भी किया जाता है। इसी के साथ साथ सोडियम क्लोराइड को हम साधारण नमक के नाम से भी जानते हैं। तो I hope मैंने जितनी भी इंफॉर्मेशन दी है ये सभी आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, निम्नलिखित में से किन खाद्य पदार्थों का भंडारण एल्यूमिनियम के मृदभांड में नहीं हो सकता है? तो आपको बताना है इस क्वेश्चन में कि ऐसी कौन सी चीज है जो आपके एल्यूमिनियम के जार में स्टोर नहीं की जा सकती है। आपके ऑप्शन दिए गए हैं आंवला, चावल, दाल और इनमें से सभी। तो आपको इसका सही आंसर बताना है। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, आंवला जो है आपका, इसको स्टोर करके एल्यूमिनियम के जार में नहीं रखा जा सकता क्योंकि आंवले में आपका आयरन पाया जाता है। तो इसी वजह से जो है वो आंवला आपका एल्यूमिनियम के मृदभांड में स्टोर करके नहीं रखा जाता है। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया कोशिका के किस भाग में होती है? आपके ऑप्शन दिए गए हैं प्रोटोप्लाज्म, न्यूक्लियस, माइटोकॉन्ड्रिया और साइटोप्लाज्म। तो आपको सही आंसर बताना है इसका कि ग्लाइकोलाइसिस की जो प्रक्रिया होती है वो आपके सेल के किस पार्ट में चलती है। तो आपका जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, साइटोप्लाज्म में आपका जो है वो ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया चलती है। देखिए अगर बात करें हम ग्लाइकोलाइसिस की, तो ग्लाइकोलाइसिस का मतलब ही यही होता है कि ग्लूकोज का टूटना। तो I hope आपको ये भी ध्यान हो गया होगा कि जो आपका ग्लाइकोलाइसिस है इसका जो मतलब होता है वो ग्लूकोज का टूटना होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, रक्त के अलावा मानव शरीर में एक रक्त संचार द्रव का नाम बताइए। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि आपके ब्लड के अलावा मानव शरीर में और कौन सा ऐसा द्रव है जो उपस्थित रहता है। आपके ऑप्शन दिए गए हैं डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, प्लेटलेट्स और प्लाज्मा। तो इन चारों ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है कि जो आपका ब्लड होता है इसके अलावा मानव शरीर में कौन सा एक रक्त संचार है जो कि द्रव के रूप में उपस्थित रहता है। तो इसका जो सही आंसर होने वाला है वो है ऑप्शन नंबर डी, प्लाज्मा जो है आपका ये रक्त संचार द्रव के रूप में उपस्थित रहता है मानव ब्लड के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, क्लोनिंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सर्वदा सही है? आपके पॉइंट दिए गए हैं। ए पॉइंट कह रहा है आपका यह केवल जंतुओं में संभव है, और बी कह रहा है कि इसमें किसी कोशिका या जीवंत भाग या किसी जीव का सटीक प्रतिलिपि का कारण होता है, और सी पॉइंट है आपका इससे बहुत संख्या में संतति की उत्पत्ति होती है। तो आपको सही आंसर बताना है कि क्लोनिंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सर्वदा सही है। पहले तो बात करें क्लोनिंग की। देखिए क्लोनिंग वो होती है जो आपकी एक जीव से दूसरे जीव को तैयार कर लेना, यही आपका जो है वो क्लोनिंग कहलाता है। वहीं आपको बताना है इस क्वेश्चन का जो सही आंसर रहने वाला है वो क्या है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर रहने वाला है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, बी और सी। इसमें किसी कोशिका या जीवंत भाग या किसी जीव का सटीक प्रतिलिपि का कारण होता है, और सी है आपका इससे बहुत सी संख्या में संतति की उत्पत्ति होती है। तो आपका बी और सी ये दोनों ही सही हैं, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, अमोनियम क्लोराइड का घोल डैश। आपके ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए लाल लिटमस को नीला कर देता है, लिटमस के विलयन को रंगहीन कर देता है, या फिर लिटमस के विलयन में कोई रंग परिवर्तन नहीं होता है, या फिर नीले लिटमस को लाल कर देता है। तो आपको सही बताना है कि जो अमोनियम क्लोराइड का जो घोल होता है वो क्या कर देता है। पहली बात करें अगर अमोनियम क्लोराइड की, तो अमोनियम क्लोराइड का जो घोल होता है वो किसको किसमें परिवर्तित करेगा, आपसे ये क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। तो आपका जो सही आंसर रहने वाला है वो है ऑप्शन नंबर डी, नीले लिटमस को ये लाल कर देता है अमोनियम क्लोराइड का घोल। देखिए जब आपकी एसिड फॉर्मेशन होती है तो लाल कलर बनेगा, और जब आपकी बेस फॉर्मेशन होती है तो ये ब्लू कलर बनेगा। तो आपको ये पॉइंट दोनों ही ध्यान रखने हैं कि जब एसिड फॉर्मेशन होगी तो लाल कलर देगा, और जब आपकी बेस की फॉर्मेशन होगी तो इसमें ब्लू कलर देगा। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, पत्तियों के उन छिद्रों के नाम बताइए जिनसे होकर गैसों का श्वसन विनिमय होता है। और आपके ऑप्शन दिए गए हैं स्टोमेटा, जाइलम, वैक्यूल्स या फिर फ्लोएम। तो आपको इसका सही आंसर बताना है।
आपका जो सही आंसर है वो है option number A stomata. Stomata से ही आपका पत्तियों के जो छिद्र होते हैं उनमें गैसों का श्वसन विनिमय होता है। देखिए वही बात करें अगर जाइलम की, तो जाइलम जो होता है ये आपका पौधों को जल पहुंचाने का कार्य करता है। वहीं जो आपका फ्लोएम होता है ये पौधों को भोजन पहुंचाने का कार्य करता है। वहीं बात करें अगर आपके वैक्यूल्स की, तो जो आपके वैक्यूल्स होते हैं ये प्लांट्स में एक्स्ट्रा फूड होता है जो उसको स्टोर करने में हेल्प करता है। तो I hope आपको ये सारे ही पॉइंट्स भी क्लियर हो गए होंगे इसी के साथ। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपका, यह देखा गया है कि वर्षा ऋतु में कॉपर के एक पात्र का क्षय होकर यह बनता है। आपको बताना है कि जब आपकी वर्षा ऋतु होती है तो उस टाइम पे जो कॉपर का जो बर्तन होता है वो क्या बन जाता है। आपके ऑप्शन दिए गए हैं, कॉपर हाइड्रोक्साइड और कॉपर कार्बोनेट की लाल भूरी परत हो जाती है, कॉपर कार्बोनेट और कॉपर ऑक्साइड की श्वेत परत बन जाती है, या फिर कॉपर ऑक्साइड और कॉपर हाइड्रोक्साइड की काली परत बन जाती है, या फिर कॉपर हाइड्रोक्साइड और कॉपर कार्बोनेट की हरी परत बनती है। तो इसका जो सही आंसर है वो है option number D, copper hydroxide और कॉपर कार्बोनेट की जो हरी परत होती है वो वर्षा ऋतु में आपके कार्बन के एक पात्र में जो होता है वो आपकी हरी बना देती है। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपका, निम्न कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। आपके कथन दिए हुए हैं और आपको इसका सही आंसर बताना है। पहला पॉइंट है आपका, हथौड़े से आघात किए जाने पर द्रव से भरे आधे बर्तन की अपेक्षा एक खाली बर्तन अधिक प्रबल ध्वनि उत्पन्न करता है। और आर दिया हुआ है आपका, बर्तन में भरे द्रव की अपेक्षा हवा का घनत्व कम होता है। तो आपके जो इसमें ऑप्शन दिए हैं वो पूछ रहा है ए व आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है, या फिर ए व आर दोनों ही सही है लेकिन जो आर है आपका वो ए की सही व्याख्या नहीं करता है। और तीसरा है आपका ए सही है लेकिन आर गलत है। और चौथा दिया है आपका ए व आर दोनों ही गलत है। तो आपका जो सही आंसर होगा इसका वो है ऑप्शन नंबर थ्री, ए सही है लेकिन आर गलत है। मतलब कि जो हथौड़े से आघात किए जाने पर द्रव से भरा जो बर्तन होता है उसकी अपेक्षा एक जो खाली बर्तन होता है वो अधिक प्रबल ध्वनि उत्पन्न करता है। तो चलिए इसी के साथ अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपका, नीचे दिया गया कौन सा कथन किसी ज्वाला के सबसे बाह्यतम आघात को दर्शाता है। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि जो आप, आपकी आग होती है वो सबसे बाहर की क्या चीज़ दर्शाती है। तो आपके ऑप्शन दिए गए हैं इसमें, इसका ताप जो होता है वो 100 डिग्री सेल्सियस से बहुत अधिक होता है, या फिर इसका जो ताप होता है वो 100 डिग्री सेल्सियस से कम होता है, या फिर जो इसका ताप होता है वो 100 डिग्री सेल्सियस के बराबर होता है। और ऑप्शन डी दिया हुआ है आपका, इनमें से सभी ऑप्शन सही हैं आपके। बात करें अगर किसी ज्वाला के बाह्यतम आघात की, तो इसका जो सही आंसर होगा वो है इसका ताप जो है वो 100 डिग्री सेल्सियस से बहुत अधिक होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। देखिए वही बात करें अगर आग की, तो आग के तीन जोन माने जाते हैं, जो कि आपका बाह्यतम होता है वो नीला माना जाता है। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। हम वायुमंडल के भार से चिपकते नहीं हैं क्योंकि, आपको बताना है, आपके ऑप्शन दिए गए हैं, हमारे शरीर के भीतर का दाब वायुमंडलीय दाब की अपेक्षा अधिक होता है, या फिर हमारे शरीर के भीतर का दाब वायुमंडलीय दाब की अपेक्षा कम है, या फिर हमारे शरीर के भीतर का दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर है और यह बाहर के दाब को निरस्त कर देता है। इसी के साथ ही ऑप्शन डी दिया हुआ है, हमारे शरीर के भीतर का दाब वायुमंडलीय दाब की अपेक्षा अधिक है और यह बाहर के दाब को निरस्त कर देता है। तो आपको इसका सही आंसर बताना है। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। हमारे शरीर के भीतर का दाब वायुमंडलीय दाब की अपेक्षा अधिक है, ऐसा तो नहीं होता है बिल्कुल भी। ऑप्शन बी दिया हुआ है आपका, हमारे शरीर के भीतर का दाब वायुमंडलीय दाब की अपेक्षा कम होता है, ऐसा भी नहीं है। ऑप्शन नंबर सी है आपका, हमारे शरीर के भीतर का दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर है और यह बाहर के दाब को निरस्त कर देता है, ये ऑप्शन आपका ठीक है। तो आपका जो सही आंसर रहने वाला है वो है ऑप्शन नंबर सी। चलिए इसी के साथ अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं आपका, निम्न में से कौन सा मिश्रणों के समुच्चय को निरूपित करता है? आपके ऑप्शन दिए हैं दूध, समुद्र का पानी, साबुन का झाग और चीनी। अगला दिया है वायु, चीनी, दूध, कार्बन डाइऑक्साइड और समुद्र का पानी। और तीसरा दिया है आपका वायु, दूध, साबुन का झाग, मृदा या फिर समुद्र का पानी। और ऑप्शन डी में दिया है आपका कार्बन डाइऑक्साइड, वायु, मृदा या फिर समुद्र का पानी। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, वायु, दूध, साबुन का झाग, मृदा और समुद्र का पानी। तो ये सारे ही जो मिश्रण हैं आपके, ये एक सारे समुच्चय को निरूपित करते हैं। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है आपका, ये देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में पूछा है आपका कि इनमें से कौन सा विकल्प है जो धातुओं के पिघलने के तापमान के बढ़ते क्रम को दर्शाता है। आपके ऑप्शन दिए गए हैं एल्यूमिनियम, पारा, तांबा और लोहा, पारा, एल्यूमिनियम, तांबा और लोहा, तांबा, एल्यूमिनियम, लोहा और पारा, ऑप्शन नंबर डी दिया है आपका पारा, तांबा, लोहा और एल्यूमिनियम। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर रहने वाला है वो है ऑप्शन नंबर बी, पारा, एल्यूमिनियम और तांबा। साथ ही इसके लोहा जो होता है ये धातुओं के पिघलने के तापमान के बढ़ते क्रम को दर्शा रहा है। तो आपको ये ध्यान रखना है इस क्वेश्चन को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है आपका, हमारे सौर परिवार में दो ऐसे ग्रह हैं जो कि पूर्व से पश्चिम की ओर आपके घूर्णन करते हैं। तो आपको बताना है यह ग्रह कौन से हैं। इसी के साथ आपके ऑप्शन पढ़ देते हैं। ऑप्शन है आपका बुध और नेपच्यून, बुध और यूरेनस, बुध और शुक्र, शुक्र और यूरेनस। तो आपको इसका सही आंसर बताना है कि आपके सौर परिवार के कौन से ऐसे दो ग्रह हैं जो पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो आपका सही आंसर रहने वाला है वो है ऑप्शन नंबर डी, शुक्र और यूरेनस जो है आपके, ये दो ऐसे ग्रह माने जाते हैं जो पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करते हैं। वहीं बात करें अगर शुक्र की, तो जो आपका शुक्र ग्रह है इसे पृथ्वी की बहन या इसे जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है। और इसी के साथ हम शुक्र ग्रह को भोर का तारा और सांझ के तारे के नाम से भी इसको जानते हैं। और वहीं बात करें अगर हम शुक्र के परिक्रमण काल की, तो इसका जो परिक्रमण काल होता है वो 225 दिन का परिक्रमण काल होता है। आपको ये ध्यान रखना है टेट के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके हो सकता है टेट में पूछ ले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया या फिर प्रक्रियाएं क्षण चुंबक की चुंबकीय विशेषताओं को नष्ट करती हैं? आपके ऑप्शन दिए गए हैं दो टुकड़ों में काटना, सील करना, तापन या फिर पीटना। तो आपको इसका सही आंसर बताना है कि कौन सी ऐसी प्रक्रिया है जो क्षण चुंबक की चुंबकीय विशेषताओं को इसके अंदर नष्ट करती है। आपके ऑप्शन दिए हैं इसमें आगे, केवल बी, केवल सी, बी और सी दोनों ही, या फिर सी और डी दोनों। तो आपका जो इसका सही आंसर रहने वाला है वो है आपका ऑप्शन नंबर फोर, सी और डी दोनों। तापन और पीटना जो है आपका, ये दोनों ही आपके जो प्रक्रियाएं हैं ये क्षण चुंबक की चुंबकीय विशेषताओं को नष्ट कर देती हैं। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है आपका, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो आपके ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए में पूछा है पौधे प्रकाश संश्लेषण के बिना भी कुछ समय तक जीवित रह सकते हैं। आपका ऑप्शन दिए हैं। ऑप्शन नंबर ए में पूछा है पौधे प्रकाश संश्लेषण के बिना भी कुछ समय तक जीवित रह सकते हैं। तो हाँ, बिल्कुल रह सकते हैं। अगला है पौधे श्वसन के बिना भी कुछ समय तक जीवित रह सकते हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, पौधे आपके श्वसन के बिना बिल्कुल नहीं रह सकते हैं जीवित। अगला पूछा है आपका, पौधे के जीवित रहने के लिए प्रकाश संश्लेषण और श्वसन दोनों ही आवश्यक है। तो हाँ, बिल्कुल आपके पौधों को जीवित रहने के लिए प्रकाश संश्लेषण और श्वसन दोनों ही क्रियाएं जरूरी हैं।
अगला दिया है, दिन के समय प्रकाश संश्लेषण और श्वसन पौधों में होने वाली समक्षणिक प्रक्रियाएं हैं। तो जी बिल्कुल ये भी सही है आपका। तो आपका ए, ए, सी और डी जो है आपका ऑप्शन, ये तीनों ही सही है। तो इसमें से आपका जो सही कथन रहने वाला है वो है आपका ऑप्शन नंबर फोर, ए, सी और डी, ये तीनों ही आपके सही हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है आपका, बांस के पौधों की पत्तियों में सिरा विन्यास तथा जड़ किस प्रकार के होते हैं? तो आपको बताना है कि जो आपका बांस का पौधा होता है, इनमें जो इन पौधों की पत्तियां होती हैं, इनका सिरा विन्यास और जड़ किस तरह के होते हैं। आपके ऑप्शन दे रखे हैं, जालिका रूपी सिरा विन्यास और मूसला जड़, समांतर सिरा विन्यास और रेशेदार जड़, समांतर सिरा विन्यास और मूसला जड़, जालिका रूपी सिरा विन्यास और रेशेदार जड़। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है, जो आपके बांस के पौधों की पत्तियां होती हैं, ये आपके समांतर सिरा विन्यास और रेशेदार जड़ होती हैं। तो आपका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, समांतर सिरा विन्यास और रेशेदार जड़, ये आपके बांस के पौधों की पत्तियों में पाए जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं। कैसी लगी आपको ये क्लास, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ आपको अगर किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का कोई डाउट होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हमारी क्लास को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट दीजिएगा। तो चलिए आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं। धन्यवाद।